तो देखा आप लोगों ने कितनी कुरकुरी जलेबी बनकर तैयार हुई है, वो भी सिर्फ पंद्रह मिनट में। ढेर सारी जलेबियाँ आप बाज़ार जैसे बिल्कुल घर पे पंद्रह मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले जलेबी का चाशनी बनाएंगे। एक पतीली में डालेंगे डेढ़ कप चीनी, एक कप पानी और चार इलायची कूटकर इसके अंदर डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे हाफ चम्मच इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब गैस ऑन करके हमें पाँच से सात मिनट चाशनी को पकाना है। ये कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ चाशनी में चिपचिपाहट आ जाए उतना ही तक हमें ये चाशनी को पकाना है। ये देखिए यहाँ पे तार नहीं बन रहा है, हाथों में चिपचिप हो रहा है, बस चाशनी बनकर रेडी है। अब इसमें डालेंगे नींबू का हाफ चम्मच जूस। इससे क्या होगा कि जो शक्कर है ठंडा होने के बाद जमेगा नहीं, इसलिए हमने नींबू का जूस डाला है। अब गैस को ऑफ कर देंगे, चाशनी बनकर रेडी है। चलिए अब जलेबी का घोल बनाते हैं। एक बाउल में हमने लिया है एक कप मैदा, ये देखिए, और उसके बाद इसके अंदर डालेंगे दो पिंच खाने का सोडा और चार चम्मच इसमें हम दही डालेंगे। आप दही और सोडा नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे एक पॉकेट इनो डालें और इसमें एक चम्मच देसी घी डालें और पानी डालकर इसका घोल तैयार करें। तो यहाँ पे सोडा और दही को हमने मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालकर हम इसका घोल तैयार करेंगे। पानी एक साथ हमें ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो घोल जो है वो पतला हो जाएगा, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बनाएंगे। यहाँ पे घोल हमें ज़्यादा पतला नहीं चाहिए। आपको अभी हम मिक्स करके दिखाते हैं कि कैसा घोल चाहिए हमें जलेबी के लिए। तो ये देखिए हमने थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाला है और अच्छा से लम्स फ्री होने तक इसको फेंट लिया है। और आपको मैं गिरा कर दिखा रही हूँ एक चम्मच से कि ये कितना थिक है, इतना ही थिकनेस चाहिए इस घोल के लिए। तो जलेबी का घोल तैयार है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो पिंच फूड कलर। आप यहाँ पे बाज़ार का लुक देना चाहते हैं तो फूड कलर डालें या आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो हमने दो पिंच फूड कलर डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे केसरी भी डाल सकते हैं, मैंने येलो फूड कलर डाला है। तो ये देखिए अच्छा से फूड कलर को हमने मिक्स कर लिया है और घोल की थिकनेस आप देख पा रहे होंगे, ज़्यादा पतला ना रखें आप, इसी तरीके का घोल तैयार करें। यहाँ पे जो हमने मैदा लिया था उसी मैदे के पॉकेट को हमने ले लिया है और इसी से हम जलेबी का कोड़ बनाएंगे। तो एक गिलास के अंदर इस पॉकेट को हम डाल रहे हैं, हाफ पॉकेट को अंदर डालकर और हाफ को हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे।
ताकि जो बेटर है उसको भरने में आसानी हो। आप यहाँ पे केचप का डब्बा भी ले सकते हैं, आपकी जो दूध आता है उसका पॉकेट भी ले सकते हैं, या मार्केट में बहुत ही इजीली कोण मिल जाता है उसे भी आप मंगा सकते हैं। तो मैं इसी पॉकेट के अंदर इस लिक्विड को भर दूँगी, पूरा नहीं भरूँगी, एक बार में मैं आधा भर रही हूँ और आधा मैं बाद में भरूँगी। तो ये देखिए बहुत आसानी से हमने भर लिया है। अब इसे निकाल लेंगे और एक ही साइड में बहुत ही आसानी से ये घोल आ चुका है, ये देख पा रहे होंगे। तो ऊपर से इस तरीके से हम पकड़ लेंगे और दूसरे कोने को भी हम पकड़ लेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक ही साइड में पूरा घोल जाकर यहाँ पे है। और तो चारों तरफ से जहाँ पे घोल नहीं है हमने अच्छा से पकड़ लिया है। यहाँ पे आप चाहें तो एक रबड़ बैंड भी लगा सकते हैं ऊपर के साइड, और यहाँ से मैं कैंची से कट कर लूँगी। यहाँ पे हम घी को गरम कर रहे हैं। आप चाहें तो तेल में भी जलेबी को बना सकते हैं, लेकिन मैं घी में बना रही हूँ। तो अब यहाँ पे जितना मोटा आप जलेबी बनाना चाहते हैं उतना इसे कैंची से यहाँ पे कट कर लें और उसके बाद से तेल गरम होने के बाद हम जलेबी को बनाएंगे। तो ये देखिए हमने कट कर लिया है और तेल हो चुका है अच्छा से गरम। तो इस तरीके से हमें जलेबी को गोल गोल गिराना है, बहुत ही आसानी से गिर जाता है। ये देखिए एक बार दो बार ख़राब होगा, उसके बाद बहुत ही आराम से ये गिर जाता है। ये देखिए तो इसी तरीके से एक बार में आपकी जो पैन है उसमें जितना जलेबी आए डाल सकते हैं। और जलेबी बनाने के लिए चौड़ा बर्तन ही लें, इस तरीके से चौड़े में कढ़ाई हो या पैन हो उसे ही आप लें। तो ये देखिए एक बार में जितना जलेबी आ रहा है मैं इस तरीके से इसमें सेप बना लूँगी। छोटा या बड़ा आप अपने साइज़ से रखें, पतला या मोटा जैसा भी बनाना है उसको भी आप अपने पसंद के हिसाब से रखें। ये देखिए और एक साइड हमें डेढ़ मिनट तक जलेबी को मीडियम फ्लेम पे पकाना है, उसके बाद इसे पलट लेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने मीडियम फ्लेम पे कर दिया है और जलेबी को एक साइड हमने डेढ़ मिनट पकाया है, दूसरे साइड भी हम डेढ़ मिनट पकाकर और इसे निकाल कर तुरंत गरम-गरम चाशनी में हमें डाल देना है। आप यहाँ पे थोड़ा सॉफ्ट जलेबी पसंद करते हैं तो बस डेढ़ मिनट दोनों साइड पकाएं और निकाल लें। थोड़ी सी क्रिस्पी आपको चाहिए तो थोड़ा सा टाइम और लगाएं, दो से ढाई मिनट तक इसे फ्राई करें। तो ये देखिए मैं थोड़ा सा सॉफ्ट ही इसे बना रही हूँ, दूसरे बार मैं आपको बताऊंगी क्रिस्पी बनाकर। तो ये देखिए मैं इसे निकाल कर तुरंत इसे चाशनी में डालूंगी और एक से डेढ़ मिनट तक इसे डिप करूंगी और उसके बाद चाशनी से जलेबी को निकाल लूँगी। तो इस तरीके से हम डिप कर देंगे इसको और ये चाशनी में जब तक चाशनी पी रहा है जलेबी तब तक मैं दूसरे बैच को फ्राई होने के लिए डाल देती हूँ। तो चलिए दूसरे बैच को डालते हैं। ये देखिए बहुत ही आसान है इसे बनाना और बाज़ार से भी टेस्टी जलेबी आप घर पे बना सकते हैं। यकीन मानिए एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि कितना आसान है। और जलेबी में लगने वाली जो चीज़ें हैं वो सबके घर में हमेशा मौजूद ही रहता है, तो आप इसे फटाफट बनाइए। ये देखिए, जिस साइज़ का आप बनाना चाहते हैं बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पे डेढ़ मिनट होने के बाद मैं इसे चाशनी से बाहर निकाल लेती हूँ और दूसरे बैच को चाशनी में डाल दूँगी। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट यहाँ पे जलेबी बनकर रेडी है। और दूसरा जो बैच है उसे मैं crispy jalebi बनाई हूँ, तो उसे भी आपको दिखाती हूँ निकाल कर। इसे पहले निकाल लेते हैं, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। तो इसे आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तभी पता चलेगा कितना आसान है। तो ये देखिए थोड़ा सा टाइम हम इसमें ज़्यादा देंगे क्योंकि इसे क्रिस्पी बनाना है हमें। तो ये आप देख पा रहे होंगे बहुत ही क्रिस्पी बना है, देखकर ही आपको पता चल रहा होगा। और इसे तुरंत के तुरंत हमें चाशनी में डालना है। चाशनी बिल्कुल ठंडा नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। उसी में आपको जलेबी को डाल देना है और एक से डेढ़ मिनट के करीब इसे भिगोकर आप रख दीजिए। उसके बाद इसे निकाल कर गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो ये देखिए crispy crispy jalebi बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरीके से आप भी बनाइए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.